एलो गाइज सास्रीकाल नमस्ते आदाब हम आद ले क्या हैं विंड़ो एसी की सर्वस कैसे करते हम और इसके पार्ट्स बगारा साथ भी खोल लिए हमने उचाइक पे रख ले है और इसको धो रहे हैं विंड़ो एसी को ये केमिकल के बगार सर्वस है गाइज पहले तो हमने इसकी सप्लाई आए जो उसको भीगने से पिचाना है वो नहीं भीगनी चाहिए सप्लाई अगर वो भीग जाएगी तो कस्तमर को काफी दिक्कत आएगी रपेर करने में और अभी हम साफ कर रहे हैं ये विंड़ो एसी बुल्टस का है दे टन का एसी उसके काफी चका चक और रगा है ये वाला है लोट का इसी इसको हम केमिकल में इसमें शिंकेंगे केमिकल और ये शिंक दिया हमने केमिकल गईज और ये थोड़ा सा एक्षिन करेगा इसमें जो भी धूल के कान मिटी के जो भी दस्ट बगारा के जो कान होंगे वो गाल देगा और इसके बाद हमें इसमें प्रैशर से साफ कर देंगे और अब भी हम प्रैशर चलाएंगे तो केमिकल हमने डाब दिया है और इसको अच्छी तरह प्रैशर से साफ कर देंगे गाईज और इसके बाद हम आप के लिए और भी नई नई वीडियो लेखे आएंगे जो इंडॉर है वो है अगर मेरे पास है उसको भी साफ करेंगे गाईज और यह सर्वस हैं जो है काफी साफदानी से करने पड़ती है क्योंकि सप्लाइ बगर ना भीग जाए इसलिए और आगे की वीडियो भी मैं आपके लिए लेकि आमका गाईज निजदीक से हम समझाएंगे आपको भी कैसे कैसे सर्वस होती है कौन से पार्स बचाने चाहिए भीगने से और अभी हमारा जो एसी है यह तो अपना सर्वस हो चुकी है कंप्लीट हो चका है अभी हम गलोर को जो है वो भी साफ करेंगे आज की वीडियो में इतना ही गाईज आगे की वीडियो में हम फिर आपको प्तलाएंगे यह वाला है बलोर जो साफ करेंगे गाईज ओके बाई टा टा टा